हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग सेंटेंस अरेंजमेंट को पढ़ेंगे और देखेंगे कि किस तरह से कम समय में सेंटेंस अरेंजमेंट को सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन आपके सामने बोर्ड पे दिख रहा होगा। ये आप सभी को पता है कि इसमें क्या होता है, सबसे फर्स्ट और लास्ट जो है ऑलरेडी लिखा हुआ होता है आपके पास। ये सिक्स नंबर का सेंटेंस आपको पहले से दिया हुआ होता है और एक नंबर का सेंटेंस पहले से है। बीच में जो है सेंटेंसेस PQRS इस तरह से चार भाग में बटा होता है और आपको क्या करना होता है, इसे अरेंज करना होता है, प्रॉपर वे में अरेंज करके इसका मीनिंग निकालना होता है, अर्थ सेंस निकालना। सामने से आप देख सकते हैं पहला कह रहा है ग्रीड इज रिगार्डेड एज। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को कुछ हिंट देने का कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर आप हिंट देखेंगे और हिंट से आंसर पता चल जाए। तो हिंट पहला है कि यदि किसी वाक्य में इफेक्ट रहे तो इफेक्ट के तुरंत बाद प्रीपोजिशन ऑन आता है। क्या आता है? प्रीपोजिशन ऑन लेता है इफेक्ट। एक और हिंट करना चाहूंगा, ये जो एंड है, बट है, तो है, तो ये अपने साथ सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच जोड़ता है। क्या करता है? सेम पार्ट्स। यहाँ पर यदि नेगेटिव वर्ड होगा तो यहाँ पर भी क्या होगा? नेगेटिव वर्ड होगा। यहाँ पर यदि जिरंड होगा, यहाँ पर भी जिरंड होगा। यहाँ पर यदि टू प्लस वी वन होगा, यहाँ पर भी टू प्लस वी वन होगा। यहाँ पर यदि भी वी वन होगा तो यहाँ भी वी वन होगा। इस हिसाब से यदि देखा जाए तो आपके पास यहाँ इफेक्ट है और इसको ऑन चाहिए, तो इफेक्ट को ऑन चाहिए और ऑन कहाँ पे है? छह नंबर में है। यहाँ देखिए effect on the other people, यानी यदि आप बात करें तो आर जो है सबसे अंत में चला जाएगा। कहाँ जाएगा? अंत में आ जाएगा। तो आर से अंत वाला सेंटेंस आपके पास कहाँ पे है? एक जगह पे है, वो है सी में। तो अब आप यहाँ पर सी से आंसर स्पष्ट निकाल सकते हैं कि लालच, ग्रीड इज रिगार्डेड एज, लालच को रिगार्ड किया जाता है इमोरल बिहेवियर से, एक अनैतिक व्यवहार है, ऐसा आ गया, क्योंकि it has a possible ruinous, ruinous negative word है और इसका मतलब होता है बर्बाद करने वाला, खराब, नष्ट करने वाला, एंड डिस्ट्रक्टिव। आप गौर से देख लीजिए, रुइनियस एंड के पहले है तो एंड के बाद वर्ड कौन सा आया? डिस्ट्रक्टिव। इसका भी मतलब होता है विनाशक, नाश करने वाला। इफेक्ट ऑन क्या कर रहा है? Destructive effect on the other people, दूसरे लोगों पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। इस तरह से आप देखेंगे कि आंसर आपका क्या हो गया? सी हो गया, क्योंकि ये इफेक्ट वर्ड जो है ये अपने साथ प्रीपोजिशन क्या लेता है? ऑन लेता है। ये ऑन छह नंबर में था तो आर जो है सबसे अंत में आ जाएगा। क्लियर हुआ? इस तरह से आप PQRS बना सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन की बात करें तो मैं यहाँ पर भी आपको हिंट दूंगा और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है सेकेंड वाला। आप लोगों को मैं यहाँ हिंट दे देता हूँ, ध्यान से देखिए।
अमूमन ये गाना आप सुने होंगे, यह तो सच है कि भगवान है, यह तो सच है कि भगवान है, सच है कि, तो इसके लिए हम दैट का प्रयोग करते हैं, याद रखना है। ट्रू अपने साथ ना दैट लेता है, हालांकि सपोज भी कहीं पर रहे तो ये भी दैट लेता है, सपोज भी क्या लेता है, दैट लेता है। तो इसको याद रखना है ध्यान से। कई बार इंसिस्ट रहता है, ये भी दैट लेता है, इंसिस्ट that लेता है। कई बार सो जो है, एस ओ सो, ये भी दैट लेता है। खैर हमारा यहाँ पर इन वर्ड से मतलब नहीं है, हमारा मतलब एक ही वर्ड से है, और ये हमारा मतलब किस वर्ड से था, तो हमारा मतलब है कि ये जो ट्रू है ना, ये अपने साथ दैट लेता है। अब आपको आंसर बताना है। एक और बात, इसी सेंटेंस में आप देख रहे हैं कि ये जो बॉर्न है ना, बॉर्न जो है अपने साथ क्या लिया है, टू लिया है। क्या लिया है, to plus V one, to plus V one. और बॉर्न इन जब लेता है, बॉर्न देखो इन भी लेता है, तो बॉर्न इन लेगा जब भी, इन कब लेगा, या तो प्लेस के लिए लेगा कि भाई इंडिया में जन्म लिया, या ईयर के लिए लेगा कि भाई 2012 में जन्म लिया। तो बॉर्न इन भी लेता है, बॉर्न टू भी लेता है, बॉर्न ऑन भी लेता है जब डेट होता है। तो यहाँ पर आप गौर से देखिए, ये वाला देखिए एक जगह बॉर्न के साथ टू लगा है, यहाँ पर बॉर्न के साथ क्या लगा है, टू लगा है, तो दूसरा बॉर्न के साथ भी टू लगना चाहिए, यानी इस बॉर्न को भी क्या चाहिए था, टू चाहिए। नंबर वन बात। नंबर टू बात जो है, ये बात स्पष्ट है कि ये जो ट्रू है इसको क्या चाहिए, दैट चाहिए। ये बात आपने अभी अभी सीखा कि ट्रू जो है अपने साथ दैट लेता है, तो आपका सेंटेंस का शुरू जो है किससे करना होगा, तो आप कह सकते हैं कि सर हमारा सेंटेंस शुरू होगा आर से। अब आर से शुरू वाला सेंटेंस आपके पास देखना है कि कितना है। आर से सेंटेंस दो है आपका, शुरू हुआ है आर से, R P Q S R S Q P. फिर हमने कहा कि ये जो क्यू है, क्यू के तुरंत बाद एस आना चाहिए, क्यू के तुरंत बाद एस आना चाहिए, क्योंकि ये जो बॉन्ड है ना, ये बॉन्ड को टू चाहिए होता है, तो क्यू के तुरंत बाद एस रखना होगा। तो क्यू के तुरंत बाद एस दोनों में कहाँ पे है, तो क्यू के तुरंत बाद एस जो है आपका आंसर ए हो जाएगा। क्यों ऐसा हो जाएगा, क्योंकि ये वाला बॉन्ड जो है इसको टू चाहिए और टू कहाँ पे है, एस में है, तो क्यू के तुरंत बाद किसको रखना होगा, क्यू के तुरंत बाद एस को रखना होगा। क्लियर?
बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे यदि सेंटेंस थर्ड नंबर क्या कहता है आपके सामने है, आप देखिए गौर से क्या कह रहा है। थर्ड सेंटेंस की यदि बात करें तो देखिए क्या कर रहा है, बहुत अमूमन सामान्य तौर पे आप इसे बना सकते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मैं यहाँ पर आपको हिंट दे रहा हूँ और उस हिंट से आप आराम से पकड़ सकते हैं सेंटेंस को, बहुत आसान है। मैं हिंट दे देता हूँ और आप यदि चाहो तो क्वेश्चन को बना सकोगे। इन सर्च जो है ये अपने साथ हमेशा ऑफ लेता है, तो हिंदी में कहते हैं के तलाश में या के खोज में, के खोज में। तो जब जब कभी भी इन सर्च लिखा मिले तो इसके साथ ऑफ लेना है। क्या लेना है? ऑफ लेना है। इसके बाद हम आपको बता दें कि सेटल्ड जो है, सेटल्ड ये अपने साथ इन लेता है। ये भी आप दूसरा वर्ड आपको जानने को मिल गया, सेटल्ड इन लेता है। तीसरी बातें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रिजल्टेड भी जो है अपने साथ इन लेता है। क्या लेता है? रिजल्टेड भी अपने साथ इन लेता है। अब आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है, आपके पास दो गो इन भी है, और सबसे बढ़िया बात कि ये वाला जो है इसको चाहिए ऑफ। अब ध्यान से देखो, ऑफ छह नंबर में है, यानी क्यू जो है सबसे अंत में आएगा। क्यू कहाँ आएगा? अंत में आएगा। क्यू कहाँ चला जाएगा? अंत में। अंत में क्यों आएगा भाई? क्योंकि इन सर्च अपने साथ ऑफ लेता है, तो क्यू अंत में कहाँ कहाँ पे है वो आंसर हो जाएगा। अब आप सामने से देख सकते हैं कि आंसर क्या हो गया, सी हो गया। आपको ध्यान से देखने की जरूरत है, यदि आप सही से देखें हिंट से, केवल हिंट से आप आंसर को बना सकते हैं। आपके लिए हिंट जो है काफी होता है सॉल्व करने के लिए, आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा, केवल हिंट को देख के आप आंसर बना सकते हैं। बाकी आप सामने से देख सकते हो रिजल्टेड के साथ भी इन आ गया और सेटल्ड के साथ भी इन आ गया। कैसे, ये देख लीजिए गौर से देखिए, करा है इंडस्ट्रियल, करा है इनडिस्क्रिमिनेट इंडस्ट्रियलाइजेशन रिजल्टेड इन, देखिए ध्यान से, रिजल्टेड इन अर्बन माइग्रेशन। फिर क्या करा है, एज द रूरल, क्या रूरल क्या, तो poor settled in, in the urban migration. अब यहां पर क्या कर रहा है, गौर से देखिए, इन सर्च ऑफ अपॉर्चुनिटी की तलाश में शहर में आते हैं, तो आंसर हो जाएगा। तो दिक्कत। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, question number three. Question number three को आप गौर से देखिए और आंसर बनाने का कोशिश। बहुत सारा आ, आइए देखिए, अब ये थोड़ा सा भाषा पर आधारित है। कह रहा है many people advise me against opting English, बहुत सारे लोगों ने मुझे अंग्रेजी लेने से मना किया, बहुत सारे लोगों ने मुझे अंग्रेजी लेने से मना किया कि मत लो। अच्छा, वो बात हो गई। दूसरी यहाँ पर आप देखें, करा I choose find political science extremely interesting, मुझे इंटरेस्टिंग लगा। और यहाँ करा है आई चूज पॉलिटिकल साइंस, तो आपको हम ये बताना है कि पहले चूज करेंगे कोई चीज की पहले इंटरेस्टिंग लगेगा, मतलब पहले कोई चीज को खाएँगे या पहले स्वादिष्ट लगेगा, पहले खाएँगे तब स्वादिष्ट लगेगा। तो यहाँ देखिए क्यू के तुरंत बाद एस आना चाहिए कि मैंने पॉलिटिकल साइंस चूज किया तो वो इंटरेस्टिंग लगा। एक बात तो क्लियर हो गया कि क्यू के बाद एस चाहिए, क्यू के बाद एस कितने जगह पर है इससे भी आंसर बन जाएगा, क्यू के बाद एस। दूसरी चीज है कि लोगों ने जब मना किया फिर भी मैंने वही विषय लिया, I decided to opt for it. और क्यों ऐसा किया, इसका रीजन क्या था, आई लव द सब्जेक्ट, क्योंकि मैं उस सब्जेक्ट को पसंद करता था। आपका आंसर क्या हो जाएगा, गौर से देख लीजिए। लोगों ने मुझे मना किया तब भी मैंने क्या किया, अंग्रेजी को लिया। अंग्रेजी, the reason is I love the subject, क्योंकि मैं अंग्रेजी को लव करता था। उसी प्रकार similarly I choose political science को चूज किया और चूज करने पर पता चला, मैं पाया कि पॉलिटिकल साइंस भी बड़े इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और it was a subject in my graduation as well, और ये सब्जेक्ट मेरा ग्रेजुएशन में भी रहा। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा हुआ है एसएससी के एग्जाम में। नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन क्या कहता है, गौर से देखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव बढ़िया क्वेश्चन है, आप आराम से बना सकते हैं इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखो। मैं थोड़ा सा हिंट कर दे रहा हूँ, यहाँ भी हिंट काफी है। यदि आप हिंट को देखोगे तो हिंट को देख के आंसर बनाया जा सकता है। मैं पहले हिंट कर देता हूँ आपको, बहुत इजी वे में आप इसको सेंटेंस को सही कर सकते हैं, बना सकते हैं। आ, पहला हिंट जो है यहाँ पर मैं कर देता हूँ कि इनेबल जो है इसके साथ टू लगता है। क्या लगता है? इनेबल के साथ टू लगता है। और दूसरी चीज है इम्प्रूव्ड जो है, इम्प्रूव्ड जो है ये अपने साथ इन लेगा। ये दो चीज से आप चाहें तो क्वेश्चन को बना सकेंगे। इसके बाद एक और हिंट कर देता हूं कि सब्जेक्ट जब कभी भी आएगा ना तो वर्ब चाहिए और वर्ब के बाद फिर ऑब्जेक्ट चाहिए। तो ये पूरा सब्जेक्ट है यहाँ पर, the availability of electric power would, ये आपका वर्ब है, तो पी से शुरू करना आपकी मजबूरी होगी सेंटेंस। दूसरी चीज है कि क्यू के तुरंत बाद क्यू जो है सबसे अंतिम में जाना चाहिए। क्यू सबसे अंत में क्यों जाएगा? क्योंकि इसको क्या चाहिए, इन चाहिए बाबू।
इंप्रूव्ड को क्या चाहिए? इन चाहिए। यानी ये जो सेंटेंस है ना, ये सबसे अंत में चला जाएगा। क्यू अब सबसे अंत में चला जाएगा। अब एस के बाद ध्यान से देख लीजिए क्यू सबसे अंत में चला गया। अब ध्यान से देखने की ज़रूरत है कि क्वेश्चन कैसे मूव कर रहा है। गौर से देखिए क्यू अंतिम में कहाँ कहाँ पे है? तीन जगह पे है। कह रहा है पी से शुरू करना है सेंटेंस को। सेंटेंस पी से शुरू कहाँ पर है? गौर से देखिए। अब कह रहा है the availability of the electric power would make a tremendous difference कह रहा डिफरेंस टू the country side गाँवों को। फिर क्या करा? एंड इनेबल रूरल इकोनॉमी क्या करा? Enable rural economy to improved in to दो दो जगह है टू इम्प्रूव्ड इन क्या करा है? Improved in various directions answer क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। आपके पास दो टू था, एक टू कौन ले लिया? डिफरेंस ट्रेमेंडस डिफरेंस टू और एक टू कौन ले लिया आपका? इनेबल ले लिया है। गौर से देख लीजिए। तो एस के तुरंत बाद क्या आ गया? क्यू आ गया। क्यू क्योंकि इनेबल को भी टू चाहिए होता है। इस तरह से आप क्वेश्चन को इम्प्रूव करा सकते हैं, बना सकते हैं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। ये सब प्रीपोजिशनल फ्रेज या <clears throat> फ्रेजल वर्ब को ध्यान में रखने से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह का जो है पाँच पाँच का सीरीज लेके मैं आपके लिए आऊँगा। कैसा लगा ये वीडियो और ये सॉल्व करने का तरीका आप कमेंट में ज़रूर बताएँगे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा कि पाँच की जगह दस क्वेश्चन रोज लेके आऊँ। वो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये सॉल्व करने का तरीका आपको कैसा लगा। ये हिंट मैं दे दिया हूँ ताकि आप क्वेश्चन को आसानी से बना सको। क्योंकि यहाँ सब्जेक्ट था तो इसको तो वर्ब चाहिए था और वर्ब कहाँ पे है आपके पास? यहाँ था। तो स्वाभाविक बात है कि पी से शुरू करेंगे और पी से एक ही सेंटेंस शुरू था, ये टाइम आपका बचा देगा। इस तरह से सोचना है। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपका कॉन्सेप्ट जो है क्लियर होगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को ईजिली आप सॉल्व कर पाएँगे। Thank you.